बुराई के प्रतीक रावण का पुतला लाइनपार रामलीला मैदान में नहीं जल पाया। पुतला बनाने वाले कारीगर ने उसको अंदर से खोखला छोड़ दिया था, जिससे आग ऊपर की ओर नहीं बढ़ पाई। कमिश्नर, डीएम, एसएसपी और महापौर की मौजूदगी में पुतले को आधा घंटा तक प्रयास किया जाता रहा, लेकिन वह नहीं जल सका। अंत में रावण के पुतले को जमीन पर गिरा दिया गया। उसके बाद फायर कर्मी टीम ने पानी से पुतले को नष्ट किया। महानगर की सबसे बड़ी रामलीला का मंचन लाइनपार रामलीला मैदान में किया जाता है। विजयदशमी पर कल रात रावण और राम के भीषण युद्ध के बाद पुतला दहन किया जा रहा था। सीआरपीएफ और पुलिस ने पुतला वाले क्षेत्र को सुरक्षा घेरे में लिया और आग लगा दी। कारीगर ने पुतले को अंदर से खोखला छोड़ दिया था। पैरों के पास थोड़ा पुआल डाली गई थी, उससे रावण के पुतले का नीचे का आधा भाग जल पाया। टांगों के ऊपर की ओर आग बढ़ ही नहीं पाई। कमिश्नर, डीएम, एसएसपी, महापौर ने रामलीला कमेटी के सदस्यों के साथ 10 मिनट तक इंतजार किया। उसके बाद कारीगरों ने पेट्रोल फेंककर आग लगाने का प्रयास भी किया। उसके बाद भी पुतले के नीचे की ओर गोले छोड़े गए, उससे भी आग नहीं लग सकी। बाद में एक लंबे बांस का पुआल बांधकर पुतले को आग लगाने का प्रयास किया गया, लेकिन बांस बीच से ही टूट गया। इस दौरान भीड़ ने हंगामा शुरू कर दिया। मौके की नजाकत को देखते हुए अधिकारियों के निर्देश पर आधे जले पुतले को रस्सी खोलकर जमीन पर गिरा दिया गया। उसमें काफी आतिशबाजी लगाई हुई थी, जिसके चलते फायर ब्रिगेड की गाड़ी से पुतले पर पानी डाला जाने लगा और पुतले को पानी से ही नष्ट कराया गया। इस दौरान बेकाबू भीड़ टूट पड़ी और पुतले के बीच इसे नोच नोच कर ले गई, जहां उन्हें हल्का फुल्का लाठीचार्ज भी करना पड़ा।